Salman Khan के galaxy apartment पर firing को लेकर जो डिटेल्स आई है वो बेहद चौंकाने वाली है। इन शूटर्स ने salman khan को वाकई में डराने के लिए firing की, क्योंकि एक बुलेट salman khan की बालकनी पर भी चलाई गई। ये वही बालकनी है जहां पर चार दिन पहले salman ने खड़े होकर ईद के दिन अपने फ्रेंड्स को ग्रीट किया था। पुलिस की जांच में पाया गया है कि जो शूटर्स थे उन्होंने तीन नहीं बल्कि पांच फायर के राउंड किए, जिसमें से चार गोलियां salman khan के घर की दीवारों पर लगी और एक गोली उस पर्दे पर लगी जो उनकी बालकनी पर लगा रहता है। उस पर्दे को चीरती हुई ये गोली salman khan की बालकनी में जा गिरी। पुलिस ऑफिसर्स को salman khan की बालकनी से गोली का टुकड़ा मिला है। जहां एक तरफ salman khan के घर पर गोलियों के निशान पाए गए, वहीं salman की बालकनी की नेट को चीरकर जो गोली अंदर गई है उसने काफी चिंता बढ़ा दी है, क्योंकि salman khan के घर की बालकनी की नेट बंद भी होती है तो कई बार फैमिली मेंबर्स उस बालकनी में बैठे होते हैं। वो तो ठीक था कि salman khan उस वक्त उस बालकनी में नहीं बैठे थे, यही कारण है कि वो बच गए। अगर salman उस वक्त बालकनी में होते तो हो सकता था कि वो गोली उन्हें भी लग सकती थी। salman कई बार इस बालकनी पे आते हैं और अपने फ्रेंड्स से इसी बालकनी से मिलते हैं। इन शूटर्स ने इस बालकनी को अपना निशाना बनाया है। इससे कहीं ना कहीं इशारा कर दिया है शूटर्स ने कि अब salman khan बालकनी में भी नहीं निकल पाएंगे, बालकनी में निकलना भी इनके लिए सेफ नहीं है। जहां एक तरफ इन शूटर्स ने बालकनी पर शूट किया है, दूसरी तरफ bishnoi गैंग की तरफ से कहा गया है कि salman को ये ट्रेलर दिखाया था, अगली बार छोड़ेंगे नहीं। वहीं दूसरी तरफ एक सवाल ये भी उठता है कि इन शूटर्स को अगर salman को शूट ही करना था तो ईद के दिन salman खुले में आए थे, अपनी बालकनी से उन्होंने सबको वेव किया था, तब वो अटैक कर सकते थे, तब क्यों अटैक नहीं किया? कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि शूटर्स ने सिर्फ फेम और पब्लिसिटी के लिए ही ये पांच गोलियां चलाई है।